दोस्तों आज हम soul land की आगे की कहानी को एक्सप्लेन करने वाले हैं। वीडियो शुरू होते ही हम सबसे पहले देखते हैं क्वीन रेंक्सू को, जिसका अभी तक 8th exam ही चल रहा था, जिसके साथ ही क्वीन रेंक्सू का डार्क वर्जन उसे कहता है, जिसके साथ ही एंजल गॉड की आवाज आती है कि मैं एक दफा दोबारा से मैं ये पूछ रही हूँ, क्या तुम अपनी 8th exam को खत्म करना चाहती हो। और इसके साथ ही क्वीन डोलू भी क्वीन रेंक्सू को समझाता है कि आज तक की उसकी सारी मेहनत सिर्फ क्वीन रेंक्सू की गॉड बनने के लिए थी, मगर क्वीन रेंक्सू उसकी बात को ना मानते हुए एंजल गॉड से कहती है कि एंजल गॉड, हाँ मैं इस एग्जाम को छोड़ना चाहती हूँ, मुझे इस एग्जाम को नहीं देना और ना ही मुझे गॉड बनना है। मगर उसकी साथ ही क्वीन रेंक्सू का डार्क वर्जन यहाँ पर अपीयर हो जाता है, जिसके आते ही क्वीन रेंक्सू काफी ज्यादा घबरा जाती है और उससे कहती है कि आखिरकार तुम्हें मेरे से क्या चाहिए। इस पर डार्क वर्जन कहता है कि क्या तुम्हें अभी तक नहीं पता कि मैं तुमसे क्या चाहती हूँ। और इसी के साथ ही ये डार्क होल क्वीन रेंक्सू को अपने अंदर खींचने लगती है और इस जाल में क्वीन रेंक्सू फंस चुकी होती है। क्वीन रेंक्सू दोबारा से कहती है, मैं किसी को भी अपनी ग्रैंडपा को हट करने की मौका नहीं दूंगी। इस पर डार्क वर्जन उससे कहती है कि मैंने तुम्हारे विश को सुन लिया है और बिल्कुल ऐसा नहीं होगा, और बात तो तुम गॉड बनने की वह भी मैंने अच्छे से सुन लिया है। जिसके साथ ही हम देखते हैं क्वीन रेंक्सू को, जिसको जैसे ही होश आता है तो उसके पास एंजल तलवार भी मौजूद होती है। और अभी के लिए जहां तक मुझे लगता है कि शायद यह वही जगह होती है जहां पर आते हुए सबसे पहले तो क्वीन रेंक्सू ने अपनी एंजल तलवार को हासिल करना था और उसके बाद क्वीन रेंक्सू 9 एग्जाम का प्रोसेस आगे बढ़ने का स्टार्ट हो जाना था। जिसके साथ ही दोबारा से क्वीन रेंक्सू अपने आप से कहती है, तुम मेरे अंदर मौजूद बुराई हो, इसलिए मैं किसी भी विश्व को पूरा करना नहीं चाहती और ना ही तुम मेरी माइंड को बदल सकती हो। जिस पर उसका ईवल वर्जन कहती है कि मैं तुम्हारे अंदर मौजूद बुराई हूँ जिसको बदला नहीं जा सकता, और तुम अपने आप में ही सोचो क्या ये सब वही सच्चाई नहीं है जो कि तुम्हारे दिल में मौजूद है। मगर क्वीन रेंक्सू अपनी एंजल तलवार का इस्तेमाल करते हुए उस पर अटैक कर देते हैं और उसकी कोई भी बात नहीं सुनती। दोबारा से उसका इविल वर्जन कहता है कि तुम और मैं सिर्फ एक ही है, हम दोनों में कोई भी बदलाव नहीं है। तुम जो चीजें नहीं करना चाहती तुम हमेशा ही उनको छोड़ती आए हो, जो कि एक बहुत गलत बात है। तुम्हारा रास्ता अच्छा होता है या बुरा, तुम्हें उसी रास्ते पर चलना चाहिए था। अभी के लिए तुम इस रास्ते पर आ चुकी हो, अगर तुम्हें चाहे तो इन सभी चीजों को जोड़ सकते हो जो सब तुम मेरे साथ नहीं करना चाहती। मगर क्वीन रेंक्सू इस जाल के अंदर इतना तंग आज की होती है कि वह अपनी सॉरी ईवल वर्जन पर अटैक करना स्टार्ट कर देती है। जिसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर क्वीन डोलू को, और उसी के साथ ही दोबारा से उसका ईवल वर्जन उससे कहती है, आखिरकार तुम्हें फाइट क्यों करना है? क्या तुम अपना और अपनी ग्रैंडपा की बात को पूरा नहीं करना चाहती? क्या तुम्हें छोड़ देना चाहिए? क्योंकि मैं तुम्हारे अंदर ही हूँ, अगर तुम्हें चाहे तो इन सभी चीजों को छोड़ सकते हो, इसीलिए तुम्हें डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। इसके साथ ही हम देखते हैं क्वीन रेंक्सु इस जाल में बहुत बुरी तरीके से फंस चुकी होती है और उसे कुछ भी समझ नहीं आ रही होती है कि आखिरकार उसे क्या करना चाहिए। मगर उसी के साथ ही क्वीन डोलू एंजल तलवार को अपने आप ही पेट में घुसा देता है। इसका मतलब ये है कि क्वीन डोलू अब नहीं रहा और वह अपनी जान को सेक्रीफाइस कर लिया होता है और क्वीन रेंक्सु गॉड बनने की करीब आ चुकी है। जिसके बाद हम आते हैं टियांडो एम्पायर के व्यू पर, जहां पर सारे सोल्जर काफी ज्यादा मेहनत करने के बाद अपनी कैंप में वापस जा रहे होते हैं और उनमें से काफी ज्यादा लोग घायल होते हैं। जहां पर एक जनरल अपने बेटे को ढूंढ रहा होता है, मगर उसे उसकी बेटा नहीं मिल रहा था, जिसकी वजह से वह सभी से अपने बेटे के बारे में पूछ रहा होता है। जिसके बाद हम देखते हैं टेंशन को, जो कि यहाँ पर आते ही स्ट्रगल कर रही सोल्जर को सहारा देने लगता है और ये सब सीन को देखकर टेंशन काफी ज्यादा उदास हो चुका होता है, क्योंकि आखिरकार यहाँ पर कितने लाशें पड़ी हुई है इसके बारे में हम सोच भी नहीं सकते। इसके बाद हम देखते हैं अलोंग को, जो कि मास्टर की केयर कर रही होती है, जिसके साथ ही टेंशन एम्परर सुबैंग के पास आ जाता है और आते ही उसे बुलाता है और उससे कहता है, मैंने ऐसा सुना है मेरे मास्टर बहुत ही ज्यादा घायल हुए थे, तो क्या तुम मुझे ये बता सकते हो मेरे मास्टर की सिचुएशन अब कैसी है? जिस पर सुबैंग उससे कहता है, अभी के लिए हम लोग अच्छे से नहीं कह सकते क्योंकि मास्टर की कंडीशन काफी ज्यादा खराब है। और इसी के साथ ही मास्टर प्लेंडर भी इन दोनों के सामने आ जाते हैं और इनसे कहते हैं कि मास्टर को काफी ज्यादा चोट लगी है, इसलिए उसे ठीक होने में काफी समय लग सकती है। जो सुनते ही सुबैंग काफी ज्यादा दुखी हो जाता है और उसके साथ ही हम देखते हैं जनरल जिलांग को, और वो एम्पायर से कहता है, ये सब मेरी गलती है, मुझे मास्टर की बात मानना चाहिए थी और वहाँ पर हमारे सोल्जर को नहीं भेजना चाहिए था। आप मुझे पनिश कर सकते हैं क्योंकि ये सब मेरी वजह से हुआ है। इस पर सुबैंग उसे कहता है कि ये तुम्हारी गलती नहीं है, बल्कि ये सब मेरी गलती है, आप सभी को मैंने ही ऑर्डर दिया था। और उसी के साथ ही सुबैंग टेंशन से कहता है, आज के दिन जो सब कुछ हुआ है वह सब मेरी गलती है, मैंने गलत डिसीजन लिया था। इस पर टेंशन उससे कुछ भी नहीं कहता और अपनी माइंड में सोचने लगता है, हमारे वो काफी ज्यादा डेंजरस टाइम में आ चुका है, हर जगह ही डेंजर हो चुका है, हर जगह पर लाशें मौजूद है और सारी जमीन पर सिर्फ खून ही खून है। इस जंग में हमारी सोल्जर को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है। अगर मेरे पापा और अंकल सही टाइम पर नहीं आए होते तो मेरा बचना भी काफी ज्यादा मुश्किल था और मुझे इस बात का भी डर है आने वाली टाइम में ये जंग हमारे लिए और भी ज्यादा डेंजरस हो जाएगी। मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा है, और ये कहने के साथ ही आज का हमारा एपिसोड यहीं पर कंप्लीट हो जाता है। लेकिन अगर आपने इसके पिछले एपिसोड को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना, और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक भी जरूर कर देना।